गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं सुनील स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल में। चलिए शुरू करते हैं 15 अक्टूबर 2019 के करंट अफेयर्स। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय मुक्केबाज मंजू रानी ने महिलाओं की वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप के 48 किलोग्राम भार वर्ग में कौन सा पदक जीता है? तो अभी हाल ही में मंजू जो है इन्होंने जीता है रजत पदक, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन जो होगा हमारा वो बिल्कुल ठीक होगा। ये जो आपको फोटो में दिख रही है यही है मंजू रानी और इन्होंने 45 से 48 किलोग्राम भार में सिल्वर मेडल जीता है, ये आप याद रखिएगा। और 18 साल बाद यह पहला मौका है जब किसी भारतीय महिला मुक्केबाज ने अपना पदार्पण विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीत के किया हो। और मंजू रानी को फाइनल में रूस की एकातेरिना पाल्टसेवा ने 4-1 से हराया है, ये भी आप याद रख सकते हैं। किसने हराया है? रूस की एकातेरिना पाल्टसेवा ने, एकातेरिना पाल्टसेवा ने। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विश्व बैंक के ने हाल ही में चालू वित्त वर्ष के लिए भारत की अनुमानित वृद्धि दर को घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? तो वर्ल्ड बैंक ने चालू वित्त वर्ष के लिए हमारी जो अभी वृद्धि दर है, ग्रोथ रेट है, उसको घटा के छः परसेंटेज कर दिया है, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक होगा। दरअसल 2018-19 में भारत की वृद्धि दर जो थी वो 6.9 परसेंटेज जो थी वो रखी गई थी। हालांकि वर्ल्ड बैंक ने साउथ एशिया इकोनॉमिक फोकस से अपने नई रिपोर्ट्स के साथ में भारत की वृद्धि दर जो है साल 2021 में 6.9 परसेंटेज और साल 2022 में 7.2 प्रतिशत, ठीक है, उन्होंने ऐसा कहा है कि साल 2021 तक हो सकता है कि 6.9 हो और साल 2022 तक जो है वो रहनी चाहिए 7.2 परसेंटेज। तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड हेडक्वार्टर इसका अमेरिका वॉशिंगटन में है और वर्ल्ड बैंक की संयुक्त वार्षिक बैठक से पहली जारी रिपोर्ट में लगातार दूसरे साल भारत की आर्थिक वृद्धि दर का गिरावट का अनुमान जो है वो लगाया गया है। बात वर्ल्ड बैंक के न्यू हेड हैं, उनका नाम है डेविड मालपस, तो वो आप याद रखिएगा। और 1944 में विश्व बैंक की स्थापना हुई थी। अक्सर 1944 पेपर में ऑप्शन ना मिले तो आप 45 लगा सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मृत्युदंड विरोधी दिवस World Day Against the Death Penalty निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 10 अक्टूबर को, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। यह दिन किसी भी हालत में दिए जाने वाले मृत्युदंड के प्रति विरोध दर्ज के लिए मनाया जाता है। तो संयुक्त राष्ट्र के मानवाधिकार कार्यालय ने सभी देशों को आह्वान किया है कि उस वैश्विक संधि को मंजूर देकर लागू करे जिसमें मृत्युदंड को ख़त्म करने का आह्वान किया जाता है। भाई मृत्युदंड ना हो, कोई भी सज़ा सुनाई जा सकती है, बस मौत की सज़ा ना सुनाई जाए, इसलिए ये World Day Against the Death Penalty मनाया जाता है।
हाल ही में ऑक्सफैम द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट में किस राज्य के चाय बागानों में हो रहे श्रमिक अधिकारों के उल्लंघन का वर्णन किया गया है? तो ज़ाहिर सी बात है, चाय बागान तो भारत में सबसे ज़्यादा आसाम में ही है तो सी ऑप्शन जो होगा इस क्वेश्चन का वो बिल्कुल ठीक होगा। भारत में आसाम का सबसे बड़ा चाय उत्पादक राज्य है और आसाम की चाय अब दुनिया में जानी जाती है बेसिकली। दुनिया में सबसे ज़्यादा चाय उत्पादक चाइना है, उसके बाद में तो चीन चाइना के बाद में हमारा भारत का ही नंबर आता है। भारत में आसाम में सबसे ज़्यादा होती है। और असम की सरकार द्वारा चाय बागान की जो न्यूनतम मजदूरी है वहाँ के मजदूरों को तो तीन सौ इक्यावन रुपये की बढ़ाकर अभी दी जा रही है। और जो चाय है, इन शोधकर्ताओं ने पाया है कि तेरह घंटे से अधिक काम करने के बावजूद भी इन श्रमिकों को लगभग एक सौ सैंतीस से एक सौ सतासठ रुपये के बीच में ही मेहनताना मिल रहा है। मिलना चाहिए तीन साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपये के आसपास, लेकिन मिल इतना रहा है तो काफ़ी कम है। इसीलिए इस रिपोर्ट में कहा गया है कि उल्लंघन, उन अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है। बात करें आसाम की तो आसाम की राजधानी है गुवाहाटी, मुख्यमंत्री है सर्बानंद सोनोवाल और राज्यपाल है जगदीश मुखी। आसाम में ब्रह्मपुत्र नदी भी आती है, याद रखिएगा, और आसाम में माजुली द्वीप है जो दुनिया का सबसे बड़ा नदीय द्वीप है, याद रखिएगा वो बात भी आप। और आसाम जो है उसके अंदर जो गुवाहाटी है, है आसाम सॉरी आसाम का गुवाहाटी जो है वो ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे है और आसाम की राजधानी है वो दिसपुर है, ठीक है। तो आप ये करेक्ट कीजिएगा, आसाम का ये गुवाहाटी शहर ये ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे है, दिसपुर है आसाम की राजधानी। और डिब्रूगढ़ भी जो है वो ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे, वो आपको दिख रहा होगा, ठीक है, ये नदी के किनारे है, ब्रह्मपुत्र नदी है ये, ठीक है, भारत की सबसे चौड़ी नदियों में से एक है, इस नदी का नाम शामिल है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, किस देश की ऊर्जा कंपनी टोटल ने अडानी गैस की सैंतीस पॉइंट चार प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदने की घोषणा की है? तो ये जो देश है वो देश है फ्रांस, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन जो होगा आपका वो बिल्कुल ठीक होगा। दोनों कंपनियों के प्राकृतिक गैस के आयात और खुदरा बिक्री के लिए 50-50 के जो है ये एक टाइप का घोषणा हुई है। टोटल और अदानी परिवार के पास सैंतीस पॉइंट चार और सैंतीस पॉइंट चार शेयर रहेंगे अब, और बाकी पच्चीस पॉइंट दो परसेंटेज आम निवेशकों के पास रहेंगे। तो अदानी परिवार के पास फिलहाल अदानी गैस के 74.8 परसेंटेज शेयर हैं। फ्रांस की बात करें तो फ्रांस मैप में आपको दिख रहा होगा, यहाँ की कैपिटल पेरिस है, करेंसी यूरो है और यहाँ के राष्ट्रपति है इमैनुअल मैक्रोन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर प्रधानमंत्री मोदी विश्व के सबसे अधिक फॉलो किए जाने वाले वैश्विक नेता बन गए हैं? तो ये है इंस्टाग्राम पे, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
प्रधानमंत्री मोदी को इंस्टाग्राम पे लगभग 30 मिलियन से अधिक लोग फॉलो कर रहे हैं फ़िलहाल के लिए, और जो विश्व के किसी भी नेता को फॉलो किए जाने वाले संख्या में सबसे ज़्यादा है। और प्रधानमंत्री मोदी के बाद इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो का नंबर आता है, उन्हें 25.6 मिलियन लोग फॉलो कर रहे हैं। और इसके बाद बराक ओबामा 24.8 मिलियन फॉलोअर्स है के साथ वो तीसरे नंबर पे है। और प्रधानमंत्री मोदी को ट्विटर पे 50.7 मिलियन लोग फॉलो कर रहे हैं, तो वो भी आप याद कर सकते हैं। इंस्टाग्राम की बात करें तो इंस्टाग्राम लॉन्च हुआ था 6 अक्टूबर 2010 को। ये फेसबुक का ही एक फेसबुक के ही द्वारा बनाया गया है, फेसबुक के द्वारा ही इसे लॉन्च किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है, उस भारतीय नन का क्या नाम है जिन्हें हाल ही में पॉप फ्रांसिस द्वारा संत की उपाधि से जो है सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो उनका नाम है मरियम थेरेसिया, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक है। ये जो आपको फोटो में दिख रहे हैं यही है मरियम थेरेसिया। केरल की नन मरियम थेरेसा को उनके निधन के तिरानवे साल बाद संत की उपाधि दी गई है और वेटिकन के Saint Peter's Square Pope Francis द्वारा आ, सिस्टर मरियम थेरेसा को संत की उपाधि दी गई है और उनसे पूर्व भारत की मदर टेरेसा को भी यह उपाधि दी जा चुकी है। पॉप फ्रांसिस द्वारा वर्ष 2009 की एक घटना को चमत्कार मानते हुए सिस्टर थ्रेसिया को यह उपाधि दी गई है। किस देश के रहने वाले जोसेफ एंटनी फर्नी फर्डिनेंड के 218वें जन्मदिवस पर गूगल ने उन्हें एक डूडल से समर्पित किया है। गूगल का डूडल बना था ये, और ये जो रहने वाले हैं ये बेल्जियम के रहने वाले हैं। तो डी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का, जोसेफ एंटनी फर्डिनेंड, ये जो आपको फोटो में दिख रहे हैं। बात बेल्जियम की अगर हो रही है तो बेल्जियम का जिक्र करते हैं, उससे पहले जोसेफ एंटनी फर्डिनेंड के बारे में जानें तो इनकी खोज थी फेनाकी किस्टॉप, एक नाम का उपकरण बनाया था इन्होंने, और यह उपकरण मौजूदा समय में सिनेमा का जनक माना जाता है। इसके कारण चित्रों को चलचित्र के रूप में, जैसे आपका प्रोजेक्टर होता है ना, वो इन्हीं की ही then है और उसी वजह से आज के टाइम पे जितनी मूवी वगैरह है वो देखी जाती है। यूँ मान लीजिएगा हमारे मूवी थिएटर के जनक रहे हैं ये। और बेल्जियम की अगर बात की जाए तो बेल्जियम का कैपिटल है ब्रुसेल्स है, और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर जो है वो है चार्ल्स मिशेल है, और यहाँ की करेंसी यूरो है। हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने डच ओपन बैडमिंटन खिताब जीता है? तो डच ओपन बैडमिंटन खिताब जीता है लक्ष्य सेन ने। बी ऑप्शन सही है। ये जो आपको फोटो में दिख रहे हैं यही है लक्ष्य सेन, भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी है ये। और इन्होंने जापान के युसुके ओनोदेरा को पंद्रह इक्कीस, इक्कीस चौदह और इक्कीस पंद्रह इन खिताबों से हराया है। लक्ष्य सेन उत्तराखंड के रहने वाले हैं और उन्होंने प्रकाश पादुकोण बैडमिंटन अकादमी से प्रशिक्षण लिया है। और 2017 में यूरेशनी, यूरेशिया बुल्गारिया ओपन में इन्होंने गोल्ड मेडल भी जीता था।
नेक्स्ट है, अमेरिका ने तेल संयंत्रों पर ड्रोन हमलों के कारण खतरे की बढ़ती आशंका के आ, के आ, किस देश में तीन हज़ार से अतिरिक्त सैनिकों को तैनात करने की घोषणा की है? तो खतरे की आशंका जो है वो सऊदी अरब ने ऐसा किया है, तो ए ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का। अमेरिका ने इस मामलों के लिए ईरान को जिम्मेदार ठहराया है और सऊदी अरब का कहना है कि अब तेल प्रतिष्ठानों पर ईरान ने हमला किया है और अमेरिकी रक्षा एजेंसी पेंटागन का ये कहना है कि वह दो अतिरिक्त पैट्रियाट बैटरी और एक ऊंचाई क्षेत्र वाली टर्मिनल रक्षा प्रणाली को भी भेजेगा। अमेरिका का कहना है कि सऊदी अरब अब अन्य सैन्य दल, हथियार और रक्षा प्रणाली की तैनाती जो है इससे की जाएगी। सऊदी अरब की बात की जाए तो मैप में आपको सऊदी अरबिया दिख ही रहा होगा। इसकी राजधानी है रियाद और करेंसी है रियाल। इतना फ़र्क है दोनों में, रियाद रियाल में। और यहाँ के जो शेख हैं मोहम्मद बिन सलमान हैं, तो वो भी आप याद रखिएगा। On which of the following dates World Migratory Day is celebrated? तो ये प्रवासी पक्षी दिवस जो है ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 12 अक्टूबर को। वेरी इंपॉर्टेंट है, 12 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस बार का थीम क्या रहा था? इस बार का थीम क्या था आपका? प्लास्टिक एंड पॉल्यूशन से रिलेटेड था, उनको रोकना था, ठीक है। सिंगल यूज़ प्लास्टिक इस बार बैन किया गया है ताकि इन पक्षियों को बचाया जा सके, माइग्रेट बर्ड्स को बचाया जा सके। Which of the following typhoon causing havoc in Japan these days? Typhoon कौन सा आया हुआ है जापान में? इसका नाम है हगीबस। बी ऑप्शन सही है। जापान की बात की जाए तो जापान मैप में दिख रहा होगा, पर राजधानी है टोक्यो। 2020 के ओलंपिक जापान की राजधानी टोक्यो में होने वाले हैं। जापान की करेंसी येन है, याद रखिएगा, वाई ई एन येन। और जापान की संसद का नाम है डाइट। रशिया की संसद का नाम ड्यूमा है। और जापान के प्रधानमंत्री है शिंजो आबे। सो इतनी थी इंपॉर्टेंट जानकारी आज के करंट अफेयर से रिलेटेड। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो ये जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अपने दोस्तों तक शेयर भी कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।